करते हैं। आज का चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर पंद्रह, जो है मैं भी। चलिए बच्चों, तब शुरू करते हैं। एक अंडे में से बतख का बच्चा निकला। तो ये एक अंडा था मतलब दो अंडे थे, लेकिन एक अंडे में से एक बतख का बच्चा निकला। लो, मैं अंडे से निकल आया। बतख का बच्चा बोला, आगे एक और अंडे में से मुर्गी का चूजा निकला। मैं भी निकल आया, चूजा बोला। यहाँ पे दोनों की बातें हो रही है, यहाँ पे दोनों की बातें हो रही है, ठीक है। मैं घूमने जा रहा हूँ, बतख का बच्चा बोला। मैं भी चलूँगा, चूजा बोला। ऐसा करके इसके पीछे पीछे आने लगा, ठीक है। मैं गड्ढा खोद रहा हूँ, बतख का बच्चा बोला। मैं भी खोदूँगा, चूजा बोला। दोनों मिलके गड्ढा खोदने लगे। जो जो करता था ये बतख का बच्चा, वो वो ये मुर्गी का बच्चा उसका नकल करता था, ठीक है बच्चों। मुझे एक केंचुआ मिला, बतख का बच्चा बोला। मुझे भी, चूजा बोला। मैंने एक तितली पकड़ी, बतख का बच्चा बोला। मैंने भी तितली पकड़ी, चूजा बोला। और ऐसे ही दोनों खेल कूद करते रहे और आगे बढ़ते रहे। और जो जो ये बतख का बच्चा करता था वो ये मुर्गी का बच्चा बोलता था और करता था, वैसे ही उसकी नकल उतारता था। मैं तैरना चाहता हूँ, बतख का बच्चा बोला। मैं भी, चूजा बोला। देखो मैं तैर रहा हूँ, बतख का बच्चा तैरते हुए आगे चला गया। बतख का बच्चा बोला, देखो मैं तैर रहा हूँ। अब चूजा बोला, मैं भी तैरूँगा, ठीक है। उसके बाद ये पानी में कूद गया और कूदने के बाद इसे तो तैरना आता नहीं था, लेकिन ये बतख के बच्चा की नकल कर रहा था, इसी के कारण ये डूबने लगा। अब चिल्लाया, पानी में जैसे गया, उसके बाद डूबते डूबते चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ। चूजा के बच्चा, चूजा डूबते हुए चिल्लाया, बचाओ। बतख के बच्चे ने चूजे को पानी से बाहर निकाला, ये पकड़ के चूजे ने बाहर, चूजे को बाहर निकाला बतख के बच्चे ने। आगे क्या होगा सोचो बच्चों, आगे क्या होगा। चूजा बार बार बतख के बच्चे की नकल करता रहता था। उसे चिढ़ाने वाला एक नाम दो, जैसे कि उसका नाम क्या होना चाहिए बच्चों। वो बार बार उसकी नकल उतारता था।
नकली चूजा, उसका नाम होना चाहिए था नकली चूजा या देख देख कर करने वाला चूजा। यहाँ पे क्या डूबेगा क्या तैरेगा तो हम देख लेते हैं। करके देखो और निशान लगाओ, जैसे कि चाक ये डूब जाएगा, पत्थर ये भी डूबेगा, रुई ये भी तो कुछ देर तक तैरेगी लेकिन फिर डूब जाएगी। तो यहाँ पे लिख देते हैं रुई तैरेगा, ठीक है। कागज़, कागज़ भी तैरेगा पानी में। टहनी ये भी तैरेगा, पेंसिल ये भी तैरेगा और छिलना, छिलना भी कुछ समय तक तैरेगा, इसको भी लिख देते हैं तैरेगा।